दोस्तों, जब हम अपना घर बनाते हैं या कोई भी कंस्ट्रक्शन करते हैं तो उसमें septic tank बनानी बहुत ज़रूरी होती है और septic tank के बारे में अगर हमें ज़्यादा जानकारी नहीं होती है तो हम क्या करते हैं कि अपने मिस्त्री या ठेकेदार के भरोसे पे septic tank बनवा लेते हैं। क्योंकि अक्सर क्या होता है कि हम अपने बिल्डिंग में सारे काम का तो डिज़ाइन और स्पेसिफिकेशन के हिसाब से चलते हैं, लेकिन टैंक के बारे में हम सोचते हैं कि ये आसान काम है, ये कोई भी कर लेगा। और मिस्त्री ठेकेदार हमारे अपने हिसाब से septic tank बना देते हैं। बाद में उसमें प्रॉब्लम ये होता है कि अगर septic tank का साइज़ आपका सही नहीं है तो वो जल्दी भर भर जाता है, जिससे हमें बार बार उसे खाली करानी पड़ती है और वहाँ बहुत टाइम ऐसा होता है कि लीकेज की समस्या भी बाद में आ जाती है या फिर पॉइजनस गैस जो होता है वो अच्छे से नहीं पास होता है, नहीं निकलता है बाहर, तो वहाँ स्मेल आने लगती है। तो septic tank हमें कैसे बनानी है और हमारे बिल्डिंग के हिसाब से, यानी कि हम छोटा बिल्डिंग बना रहे हैं, बड़ी बिल्डिंग बिल्डिंग बना रहे हैं, यानी पर पर्सन कैपेसिटी के हिसाब से हमें किस प्रकार डिज़ाइन करनी है और septic tank बनाने में हमें किन इंपॉर्टेंट बातों का ख्याल रखना है। चलिए मैं वीडियो को डिटेल में शुरू करता हूं और आपको 10 बातें ये बताता हूं। अगर आप ये 10 बातें अपने septic tank में ध्यान रखेंगे तो आपका septic tank कभी वहां पे भरने की समस्या नहीं आएगी और आपका पैसे की भी बचत भी होगा। हमारा फर्स्ट पॉइंट यही कहता है कि सबसे पहले हमें अपने पर पर्सन कैपेसिटी के हिसाब से septic tank का हमें साइज डिसाइड कर लेनी चाहिए कि कितना होना चाहिए। As I S standard code जो हमारा two four seven zero one nine six three part one के हिसाब से पर पर्सन कैपेसिटी के हिसाब से, यानी कि जो एक लोग का दिन भर की कैपेसिटी है पानी की खपत की, उसके हिसाब से टैंक का साइज का यहाँ पे निर्माण किया जाता है। तो जो हमारा I S standard code है वो कहता है कि हमें जो septic tank की चौड़ाई जो मिनिमम होती है ढाई फीट से तीन फीट से रखनी है, उससे कम नहीं रखनी है। और अगर आप ढाई फीट रखते हैं या तीन फीट रखते हैं तो तीन फीट का जो भी आप चौड़ाई लेते हैं, चौड़ाई का तीन गुना लंबाई दिया जाता है। अगर आप तीन फीट चौड़ाई रखते हैं तो नौ फीट टैंक की लंबाई बनेगी। और वहीं इसकी गहराई के हिसाब से मैं बता दूं कि गहराई जो होता है वो आप कम से कम एक मीटर यानी तीन सवा तीन फीट के करीब आपको गहराई रखनी है, उससे कम आपको गहराई नहीं रखनी है। तो अगर आप चार से पाँच पर्सन के लिए टैंक बनाना चाहते हैं तो आपका ये तीन फीट चौड़ा और नौ फीट लंबा और फिर आपका तीन साढ़े तीन फीट गहरा जो septic tank है ये काफ़ी सूटेबल रहेगा। नेक्स्ट पॉइंट हमारा ये कहता है कि हमें अब ये डिसाइड करना है कि septic tank हमें बनाना कहाँ है। Septic tank दोस्तों अक्सर हम अपने बेडरूम के नीचे या किचन के या फिर पूजा रूम के नीचे नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि वहाँ बार बार अगर आपको सफाई करवाने की समस्या होती है तो वहाँ पे फिर गंदगी स्मेल आने लगती है, तो इसलिए आपको इन जगहों से दूर होके कर बनाना चाहिए। दूसरी बात कि जब भी आप अपना बिल्डिंग बना रहे हैं या जो भी है आपका आउटर दीवार है, तो दीवार से आप कोशिश करें कि दो से तीन फीट की दूरी मेंटेन करके और तब बनाया जाए। Septic tank के अंदर आपका कोई भी फुटिंग या कॉलम का बेस नहीं आना चाहिए। तीसरी बात आपको ये बता दूं कि अगर वहीं आप वास्तु वास्तु के हिसाब से अगर septic tank बनाना चाहते हैं तो नॉर्थ वेस्ट जो डायरेक्शन होता है वो सबसे सूटेबल होता है हमारे septic tank के लिए।
और septic tank आपको कोशिश ये करना चाहिए कि अगर आपका जो जीना निकला है यानी स्टेयर केस है, स्टेयर केस के नीचे जो जगह खाली होता है वहाँ बना सकते हैं, या फिर पार्किंग में आप वहाँ पे septic tank बनवा सकते हैं। पार्किंग के नीचे आपका जो जगह होता है वो आपका यूजफुल होता है septic tank के लिए। अगली पॉइंट मैं बता दूं कि जब भी आप अपने septic tank की खुदाई करवाएं, अगर आप मशीन से जेसीबी से खुदाई करवा रहे हैं तो जो भी आपको septic tank का साइज़ रखना है उस साइज़ के हिसाब से आपको थोड़ा सा ज़्यादा यानी छः इंच या एक फीट एक्स्ट्रा कटवा के चलना है, क्योंकि अगर आप उसको फिक्स साइज़ रखेंगे तो बाद में उसमें क्या होता है कि आपका जो गड्ढा होता है वो एकदम एक्यूरेट बैठता है, तो उसमें आपका दीवार प्रॉपर नहीं आता है, तो बाद में उसमें लेबर आपको लगानी पड़ती है। वहीं अगर आप लेबर से अगर गड्ढा खुदवा रहे हैं तो फिर आप एकदम बिल्कुल फिक्स गड्ढा खुदवाएँ। गड्ढा खुदने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना है कि मिट्टी को थोड़ा सा बैठा लेना है। बैठाने के बाद उसमें आपको रोड़ी का सोलिंग जो होता है, ईंट का टुकड़ा का उकड़ा सोलिंग, वो आपको प्रॉपर अच्छे से कर देना है। सोलिंग करने के बाद फिर आपको जो पीसीसी है, पीसीसी आपको कम से कम एक दो चार मसाले में बनानी है और आपको पीसीसी का जो थिकनेस कम से कम चार इंच का रखना है। पॉइंट भी नेक्स्ट पॉइंट भी हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि septic tank जो बनानी है वो आपको brickwork का बनानी है या आरसीसी की septic tank बनानी है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आ, आपका अगर वो नीचे का ज़मीन का वाटर लेवल ऊपर है या फिर आपका जहाँ टैंक बना रहे हैं उसके आसपास नदी नाला या पानी की समस्या है, वहाँ पानी लगी रहती है, या फिर ऐसा है कि यहाँ पे मतलब ये है कि आप अगर ज़्यादा खुद खुदवाते हैं तो आपका वाटर लेवल तुरंत निकल आता है, तो उस जगह पे आपको आरसीसी का septic tank बनाना चाहिए। आरसीसी के septic tank में जो आरसीसी का बेड होता है यानी जो फर्श होता है वो चार इंच का आपको पूरा आरसीसी का सिंगल जाल डाल के या डबल जाल डाल के फिर उसका ढलाई करवानी चाहिए। और उसका जो आपका आरसीसी का दीवार भी वहाँ पे कम से कम चार इंच आप ऐसा करें कि अंदर से आरसीसी का सिंगल जाल में दीवार करवा लें, फिर बाहर से उसका चार इंच का ईंट लगवा दें तो पूरा आपका नौ इंच का थिकनेस वहाँ पे मिल जाता है। वहीं अगर आप brickwork का बनाना चाहते हैं तो brickwork जैसे आपका वाटर लेवल कम है, बहुत नीचे है, और या फिर पानी की कहीं से सीपेज उपेज की समस्या नहीं है, कहीं से पानी लगने की समस्या नहीं है, तो वह उस जगह पे आप आराम से septic tank जो है brickwork का बनवा सकते हैं। बस उसमें आपको ध्यान ये रखना है कि जो भी आप septic tank का आउटर दीवार बनाए वो नौ इंच का दीवार आपको बनानी है और उसमें जो मसाला यूज करना है वो आपको एक रेशियो चार का उसमें या ज़्यादा से ज़्यादा एक रेशियो पाँच का मोर्टार यूज करना है। वहीं बीच का जो पार्टीशन वाल होता है वो आपको चार इंच के ईंट की दीवार बनानी है, चार से पाँच इंच की आप दीवार बना सकते हैं। और उसका जो मोर्टार उसमें आपको यूज करना है एक रेशियो तीन, एक रेशियो चार मिनिमम यूज करना है, उससे ज़्यादा आपको नहीं करना है। ये भी हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें हम देखते हैं कि लोग अक्सर जो होता है अपने शहरों में या फिर जिनके पास जगह की कमी होती है वो दो पार्टीशन में यानी कि बीच में एक पार्टीशन डलवाते हैं और दो बॉक्स उनका बन जाता है, यानी दो पार्ट में septic tank बनवा लेते हैं। लेकिन दोस्तों मैं अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से बता दूं या लोगों के जो भी यहाँ पे septic tank जो बने हुए हैं उनकी समस्या को देखते हुए मैं अपना यहाँ पे सजेशन दे रहा हूँ कि दो पार्ट वाला जो septic tank होता है वो दोस्तों बहुत ही हमारे लिए कोई उसका एडवांटेज नहीं है, उसमें हमेशा हमारा नुकसान होता है। उसमें पहला प्रॉब्लम क्या होता है कि वो या तो जल्दी भरने की उसमें समस्या आ जाती है, क्योंकि दोस्तों होता क्या है कि दो पार्ट वाले में आप जब स्लज का वहाँ पे इनलेट पाइप से जब स्लज आता है तो नीचे से आप जानते हैं कि एक ही उसमें पार्टीशन होता है तो वो नीचे से खुला रहता है, तो हमारा जो स्लज होता है वो दूसरे में भी जमा होने लगता है। तो जो हमारा पानी है, पानी जो वहाँ पे जल्दी से भर जाता है और पानी भरने के बाद फिर क्या होता है कि हमारा septic tank भर जाता है, तो हमें बार बार सफाई की ज़रूरत पड़ती है। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि कभी भी आप तीन पार्ट वाला यानी कि तीन चैम्बर वाला आप वो septic tank बनवाएं। तीन चैम्बर में आपको दो पार्टीशन देनी पड़ती है। उसमें आपको फ़ायदा ये होता है कि जब स्लज आता है तो दूसरे चैम्बर तक ट्रांसफ़र होता है नीचे से और फिर तीसरे में नहीं जाता है। दूसरे चैम्बर तक स्लज अपना जमा होता है, फिर तीसरे में वहाँ ऊपर की तरफ से एक फीट नीचे दीवार बनाया जाता है, तो अब वहाँ से वाटर फिल्ट्रेशन होकर तीसरे में जाता है और तीसरे से सिर्फ पानी हमारा बाहर निकलते रहता है। तो इस तरह हमारा जो कम से कम जो स्लज है दो दो ही तक रह जाता है और हमारा टैंक जो भरने की समस्या जल्दी जल्दी होती है वो बहुत हद तक कम हो जाती है। और हमें जो टैंक सफाई करने की ज़रूरत होती है वो कम से कम आपका तीन से चार साल या पाँच साल में फिर सफाई करने की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप तीन तीन चैम तीन पार्टीशन वाला अगर आप septic tank बनाते हैं तीन पार्ट वाला, तो उसमें आपको जितने भी पार्ट बनाए उसके ऊपर आपको दो बाई दो का मैन होल जगह ज़रूर छोड़ देनी है। क्योंकि दोस्तों अगर कोई भी आपका काम होता है तो आपको वहाँ से मैन होल रहता है तो आसानी रहती है काम करने में, या फिर आपको सफाई करनी होती है तो मैन होल से ही बाद में सफाई होती है, चाहे कितना भी दिन वो septic tank आपका चले। Septic tank में हमें जो नेक्स्ट हमारा जो काम होता है ये होता है कि जो हम आउटलेट और इनलेट पाइप इसमें लगाते हैं उसकी जो आपको डाया रखनी है वो कम से कम चार इंच की रखनी है। और जो आप एयर के लिए यानी गैस निकलने के लिए पाइप लगाते हैं वो आपको दो से तीन इंच का पाइप यूज करना है। पीवीसी का आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। और आपको गैस का यहाँ पे पाइप आपको septic tank पे ज़रूर लगानी है ताकि आप स्मेल से बचे रहें। Septic tank में जो हमारा इनलेट पाइप होता है वो आउटलेट पाइप से कभी भी छः इंच से एक फीट तक ऊपर लगाया जाता है। आपको कम से कम छः इंच दोनों के बीच में ज़रूर हाइट का ख्याल रखना चाहिए। Septic tank में जो आप जब भी प्लास्टर कराएं तो प्लास्टर से पहले आपको सारी जितनी भी दीवारें हैं उस पर पहले से वहाँ पे अच्छे से तराई कर लेनी चाहिए। और तराई करने के बाद आपको उस पर सीमेंट का पहले स्लरी जो होता है यानी घोल अच्छे से मार देना है। और फिर उसके बाद आपको प्लास्टर उस पर पक्का प्लास्टर करना है जिस पे 18 से 20 एम एम थिकनेस का हमें प्लास्टर करना चाहिए। और प्लास्टर में आपको वाटर प्रूफिंग केमिकल जो हमारा डॉक्टर फिक्सिट का आता है, एल डब्ल्यू प्लस या फिर जो हमारा सेफक्रीट का केमिकल आता है वो आपको यानी वाटर प्रूफिंग केमिकल जो होता है आपको ज़रूर यूज कर लेनी चाहिए। Septic tank का चाहे आप आरसीसी का काम करा रहे हो या फिर प्लास्टर का करा रहे हो या फिर ब्रिक का काम कर रहे हैं, तो उसमें आपको सारे जो जितने भी काम हो रहे हैं आपको वाटर प्रूफिंग मटेरियल का ज़रूर यहाँ पर ख्याल रखना चाहिए। प्लास्टर करने के लिए आपको जो मोटार का रेशियो रखना है वो वो एक रेशियो चार का या ज़्यादा से ज़्यादा एक रेशियो पाँच का रखना है। उससे ज़्यादा रेशियो का आप यहाँ पे मसाला प्लास्टर के लिए मत यूज करें।
Septic tank बनाने में आपको वाटर प्रूफिंग के मटेरियल का ज़रूर यूज कर लेने चाहिए और साथ ही जो septic tank का चारों कॉर्नर होता है, कॉर्नर को आपको टेपर थोड़ा सा उठा के बनाना चाहिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो लीकेज की हमारा समस्या होता है वो टेपर वाले कॉर्नर वाले जगह से होता है। तो इसलिए आप वहाँ से टेपर बना लेंगे तो हम बहुत हद तक वहाँ के लीकेज की समस्या से बच सकते हैं, क्योंकि दोस्तों एक बार अगर आपके टैंक में लीकेज की समस्या शुरू हो गई तो बहुत परेशानी होती है उस लीकेज को ख़त्म करने में। नेक्स्ट पॉइंट भी हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि septic tank आप जब भी बनाएं तो कम से कम तीन चैम्बर में बनाएं। और तीस, तीन चैम्बर में जब आप septic tank बनाते हैं तो जो हमारा पहला पार्टीशन होता है, यानी जो हम पाँच इंच की दीवार बनाते हैं, तो बहुत जगह ऐसा होता है कि हम छोटे बिल्डिंगों के लिए यानी छोटा septic tank छोटे कम कैपेसिटी के लिए बनाते हैं, तो उसमें क्या होता है कि हम नीचे दो बाई दो का एक ओपन जगह छोड़ देते हैं, जिससे हमारा पहला अगर चैम्बर में हमारा स्लज आता है तो दूसरे में यानी वेस्ट मटेरियल ट्रांसफ़र होता रहा। तो यहाँ मैं क्या कर रहा हूँ, बड़े बिल्डिंगों के लिए आप अगर बना रहे हैं तो आप दो बाई दो का यहाँ पे ओपन छोड़ सकते हैं, और नहीं तो आप ऐसा करें कि नीचे से पूरा एक फीट डेढ़ फीट का आप ओपन छोड़ दें और बीम डाल के आप अपना ऊपर का दीवार लगा लें। तो ये रही पहले पार्टीशन की बात। वहीं जब स्लज दूसरे में जाएगा तो दूसरा जो पार्टीशन आपको लगाना है, तो दूसरा पार्टीशन आपको ऊपर से एक से डेढ़ फीट नीचे तक यानी बनानी है, यानी कि आपको पूरा ढक्कन तक उसको पैक नहीं करना है। क्योंकि दोस्तों होता क्या है कि दूसरे चैम्बर के बाद हम ओपन नहीं छोड़ते हैं तीसरे के लिए, तो ऊपर से हमारा ओपन रहता है, तो वहाँ पे हमारा अगर टैंक में पानी भर जाता है तो पानी हमारा तीसरे में जो चैम्बर है उसमें जाके स्टोर होता रहता है। फिर वहाँ से हम आउटलेट का जो पाइप लगाते हैं वहाँ से पानी निकलते रहता है। इस तरह हमारे septic tank की लाइफ भी बढ़ जाती है और हमें वहाँ पर जल्दी भरने की समस्या नहीं आती है। एक बात आपको और जान लेनी है कि septic tank का आप जब भी फ्लोर बनाएं तो उसमें आपको स्लोप का ज़रूर ख्याल रखना है। यहाँ पे जो स्लोप यहाँ पे दिया जाता है ये एक मीटर में करीब तीस एम एम का यहाँ पे स्लोप मेंटेन करके चला जाता है। तो मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि जब भी आप अपना septic tank बनाएं तो जहाँ पे इनलेट का चैम्बर होता है वहाँ पे आपको स्लोप जो है वो थोड़ा सा गहरा दे दिया जाता है। उससे फ़ायदा ये होता है कि आपका जो वेस्ट मटेरियल होता है वो वहाँ पे स्टोर होता रहता है और उसके बाद दूसरे में जाता है। तो जितना वहाँ स्टोर होगा तो आपका टैंक का सफाई का जो टाइमिंग होता है वो बढ़ जाता है और आपको उससे छुटकारा भी मिलते रहता है। Septic tank अगर आप पार्किंग बना रहे हैं तो इसका मतलब उस पर गाड़ियाँ भी खड़ी होनी होगी, चाहे दो पहिया हो चार पहिया हो, तो फिर उस पर लोड हमारा बढ़ जाता है। तो उसके लिए आपको करना क्या है कि टैंक के ऊपर का जो स्लैब होता है वो आपको कम से कम छः इंच मोटा यहाँ पे ढलाई करवानी है, रखनी है। और उसमें आपको जो सरिया यूज करना है वो दस से बारह एम एम का स्टील ज़रूर यूज कर लेनी चाहिए। और स्लैब में जो सरिया बंधेगा आपको डबल जाल में बांधनी है। लास्ट में मैं आपको बताता चलूँ कि एक septic tank बनाने की हमारी कंस्ट्रक्शन कॉस्ट क्या आती है। तो वही मैं आपको बता दूं कि अगर आप छः से आठ परसेंट या आठ से दस परसेंट के लिए septic tank बनाते हैं तो आपकी जो चौड़ाई septic tank की होगी वो चार फुट की होगी और उसकी जो लंबाई होगी दस से बारह फुट की होगी, बारह फुट मान लेते हैं। फिर उसके बाद जो गहराई होगी पाँच से साढ़े पाँच फीट की होगी। तो अगर आप brickwork का टैंक बनवाएंगे तो आपको उसमें पचास से साठ हज़ार रुपये की लागत आएगी। वहीं अगर आप अपना septic tank आरसीसी के दीवार में आरसीसी का स्लैब डाल के सब बना कराते हैं तो आपकी जो लागत है वो करीब सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये तक की पहुंच जाएगी।